दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को rec Ltd के अपकमिंग डिविडेंड की पूरी डिटेल्स दूंगा, साथ ही साथ में डिविडेंड वैल्यू भी शेयर करूंगा। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, rec Ltd की डिविडेंड डिटेल्स और डिविडेंड वैल्यू की बात करने से पहले आइए बात कर लेते हैं स्टॉक के कुछ और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक ने लगभग 65% के रिटर्न्स दिए हैं, जो कि एक साल में काफी ज्यादा अच्छे रिटर्न्स हैं। कंपनी के स्टॉक का करंट प्राइस 146 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इसकी जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है 38,392 करोड़ की है। स्टॉक का पीई रेशियो सिर्फ 3.44 का है, जो कि काफी ज्यादा कम है एंड जो कि काफी ज्यादा अच्छा है। बुक वैल्यू अगर आप इस स्टॉक की देखोगे तो 221 रुपीस की है। ये स्टॉक कहीं जाए ना जाए अपनी बुक वैल्यू को तो आने वाले टाइम में जरूर से टच करने वाला है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो 7.87% की है। गवर्नमेंट कंपनी है तो डिविडेंड तो शानदार होना ही था एंड लगभग हर साल आपको यहाँ पे अगर आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करते हो तो 8,000 के करीब आपको जो है डिविडेंड मिल जाएगा। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड 9.14% का है, जो कि थोड़ा कम है, बट यहाँ पे रिटर्न ऑन इक्विटी आरओई 20.4% का, जो कि काफी अच्छा है। फेस वैल्यू स्टॉक की 10 रुपीस की है। डेट टू इक्विटी रेशियो 6.55 का है, 1 के नीचे का अच्छा माना जाता है, तो आप सोच सकते हो कितना ज्यादा डेट मौजूद है कंपनी के ऊपर, बट क्योंकि ये गवर्नमेंट बैक्ड कंपनी है तो डेट वाले पार्ट को यहाँ पे हम इग्नोर करके चल सकते हैं। आइए फटाफट बात कर लेते हैं कंपनी के यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस यानी कि फाइनेंशियल्स की। लास्ट वन ईयर को यहाँ पे हम कंपेयर करने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं सेल्स की। तो जहाँ पे 2022 के अंदर में कंपनी की सेल्स 39,276 करोड़ की थी, वहीं 2023 के अंदर में हल्की सी बढ़ करके 39,478 करोड़ पे आ चुकी है। तो सेल्स के अंदर हमें ज्यादा फर्क देखने को नहीं मिला है पास्ट वन ईयर से अगर हम कंपेयर करें तो। वहीं अगर हम बात करें कंपनी के नेट प्रॉफिट की और उससे पहले ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात कर लेते हैं, तो जहां पे 2022 के अंदर में ऑपरेटिंग प्रॉफिट 34,438 करोड़ का था, वहीं 2023 के अंदर में बढ़ करके 37,613 करोड़ पे आ चुका है। तो ये काफी ज्यादा अच्छी बात है। कंपनी की सेल्स ऑलमोस्ट सेम है, बट कंपनी का जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है वो हमें इंक्रीज होता हुआ देखने को मिला है, जिसका सीधा सा रीजन यह है कि कंपनी की जो एक्सपेंसेस है वो काफी ज्यादा कम हो चुकी हैं। अभी काफी ज्यादा अच्छी बात है because जिस भी कंपनी के एक्सपेंसेस काफी कम हो जाते हैं वो आने वाले टाइम में काफी ज्यादा अच्छा परफॉर्म करती हुई हमें देखने को मिलती है। एंड शायद इसी वजह से पास्ट वन ईयर के अंदर में स्टॉक में हमें काफी शानदार रैली देखने को मिली है। कंपनी के नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें तो जहां पे 2022 के अंदर में 10,036 करोड़ का नेट प्रॉफिट था, वहीं 2023 के अंदर में बढ़ करके 11,167 करोड़ पे आ चुका है। तो कंपनी के नेट प्रॉफिट में भी हमें लास्ट वन ईयर के कंपैरिजन में काफी अच्छी इंक्रीमेंट देखने को मिली है एंड ऑल ओवर कंपनी के जो फाइनेंशियल्स हैं वो पास्ट वन ईयर के अंदर में काफी अच्छा परफॉर्म करते हुए हमें देखने को मिले हैं। तो फाइनेंशियली भी कंपनी काफी ज्यादा स्ट्रांग है। अगर बात करें कंपनी की अब डिविडेंड डिटेल्स की, तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कंपनी की डिविडेंड हिस्ट्री मैंने ओपन करके रख ली है। अब अपकमिंग डिविडेंड की अगर हम बात करें तो आप देख सकते हो 2023 के अंदर में कंपनी ऑलरेडी एक बार डिविडेंड दे चुकी है, दे चुकी है फरवरी के मंथ के अंदर में 3.25 रुपीस का, तीन रुपए पच्चीस पैसे का डिविडेंड दिया था कंपनी ने।
अब अगर हम कंपेयर करें इसे पिछले सालों से तो आप देखेंगे हर साल लगातार कंपनी तीन बार डिविडेंड देती आ रही है। 2021 के अंदर कंपनी ने तीन बार डिविडेंड दिया था, 2022 के अंदर में कंपनी ने तीन बार डिविडेंड दिया था एंड अब 2023 में भी तीन बार डिविडेंड आना चाहिए, एक बार आ चुका है। अब जो कंपनी का सेकेंड डिविडेंड है वो हमें जुलाई के मंथ में आता हुआ देखने को मिलेगा, बिकॉज अगर आप पिछले साल को कंपेयर करोगे तो 2022 के अंदर में भी जो पहला डिविडेंड आया था वो यहाँ पे फरवरी के मंथ में ही आया था 2022 के अंदर भी, एंड 23 में भी फरवरी के मंथ में डिविडेंड आ चुका है। अब 22 के अंदर जो यहाँ पे दूसरा डिविडेंड आया था वो जुलाई के महीने के अंदर में आया था। अब यहाँ पे अगला महीना जुलाई का, अभी जून का महीना चल रहा है, तो अब जुलाई के अगले महीने के अंदर कंपनी की तरफ से हमें डिविडेंड आता हुआ देखने को मिलने वाला है। अब इसकी वैल्यू क्या होने वाली है उसकी बात कर लेते हैं। तो अगर हम पूरी हिस्ट्री को देखें कंपनी की एंड पिछले साल को भी अगर हम यहाँ पे इंक्लूड करके देखें तो यहाँ पे आपको पता लगेगा कि इस बार जो डिविडेंड कंपनी का आ सकता है वो तीन रुपए से लेके पांच रुपए तक का हमें देखने को मिलने वाला है। और अगर कंपनी ने पांच रुपए का डिविडेंड या फिर पांच रुपए से ज्यादा का डिविडेंड अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली स्टॉक में हमें एक शानदार, काफी ज्यादा शानदार रैली देखने को मिल जाएगी। तो जरूर से स्टॉक को आप अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो। एंड आज की वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बिकॉज फिनोमीडिया के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.